नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में डिस्कस करने वाले हैं yes bank स्टॉक के बारे में। Yes bank के एक्सपोजर किसी कंपनी में लगभग 500 करोड़ के ऊपर का था, जहां 40 परसेंट रिकवरी हुई है। तो ये एक पॉजिटिव खबर रहा जिसके कारण ट्रेंड पॉजिटिव दिख रहा है। तो आगे के न्यूज और ट्रेंड को समझे, इससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें और डिस्क्रिप्शन के लिंक से चाहे तो अकाउंट ओपन कर लेंगे। यहां देखेंगे Yes Bank completes sales of a stress loan to Prudent ARC for 203 crore. यहां देखेंगे जो Katerra was pushed into corporate insolvency. Katerra एक कंपनी है जो कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी के तरफ गई, जिसने yes bank से लगभग 521 करोड़ वर्थ ऑफ जो है पैसा रेज करा था। This means the Yes Bank has recovered close to around 40% of its exposure to Katerra. यानी लगभग कितना पैसा कटेरा को इसने दिया था, 521 करोड़, जिसमें रिकवर कितना हुआ 203 करोड़, यानी नियरली 40% एक्सपोजर जो है वो इस समय रिकवर होते हुए दिखा है। अब आगे देखें, yes bank लिमिटेड जो है वो मुंबई बेस्ड प्राइवेट लेंडर है, has finalised the transfer of its exposure to Katerra India private limited to Prudent ARC. Prudent जो है वो असेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है और यहाँ देखेंगे एसेट्स रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है जिसके थ्रू ये डील हुई और कंपनी को 203 करोड़ के कैश मिलते हुए दिखे हैं। तो ये खबर रही। यहाँ देखेंगे Yes Bank issued expression of interest for the sale of identify stress loan exposure through auction, और इस ऑक्शन के थ्रू कंपनी को जो है वो लगभग 203 करोड़ के रुपीस मिले हैं। ये एक पॉजिटिव खबर रही। रिसेंट के जो डिलीवरी है वो बेटर है। टेक्निकल ट्रेंड एक बड़ा रिवर्सल दिखा है और ये रिवर्सल तब दिखा जब कंपनी ने कही कि एक नए प्रमोटर की तलाश कर रही है और ये जो S B I, H D F C जैसे हैं उसको एग्जिट करने पड़ सकते हैं। टेक्निकली ट्रेंड एक बड़ा रिवर्सल दिख लिया है यहाँ से। इसके बाद अगेन ये वीकनेस वाला जो ट्रेंड दिख रहा था लोअर लो लोअर हाई, उसी के ट्रेंड में दिख रहा है। बिल्कुल शॉर्ट टर्म में ट्रेंड निगेटिव है। अगेन रिपीट करूंगा, ये कंसोलिडेट जोन जो था ये रेजिस्टेंस बनेगा। 26 के ऊपर क्लोज करे तभी लॉन्ग करना, अगेन एंड अगेन मैं रिपीट कर रहा हूं। और लॉन्ग टर्म बाइंग करना चाहते हो तो दो लेवल है, पहला 17 दूसरा 21। ये लॉन्ग टर्म यानी दो साल प्लस के लिए। शॉर्ट टर्म ट्रेडर बिल्कुल इग्नोर करें और 26 के लेवल को ब्रेकआउट करने दें।